हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। चलिए आज जो है हम आपके लिए ग्राफ लेके आए हैं, graph of y is equal to sine of sine inverse x. आपको पता है y is equal to sine of sine inverse x जो होता है वो x के इक्वल होता है। अब समझिएगा ध्यान से, अब सबसे पहले डोमेन और रेंज निकाल लेते हैं। तो इस फंक्शन की डोमेन क्या है समझिएगा ध्यान से। sin inverse में इनपुट गया माइनस वन से वन, sin inverse को आज इनपुट मिला माइनस वन से वन, तो sin inverse आउटपुट क्या देगा? sin inverse को इनपुट मिला माइनस वन से वन, तो sin inverse आउटपुट कहां से कहां देगा? Close interval minus pi by two से पाई बाई टू। अब जो sin inverse का आउटपुट आया close interval minus pi by two से पाई बाई टू, वो साइन के लिए इनपुट का काम करेगा। तो साइन को इनपुट मिला माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, जो sin inverse का आउटपुट था वो साइन का इनपुट बना, तो साइन को इनपुट मिला माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। साइन को तो आज बहुत छोटी वैल्यू मिल रही है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। साइन का ग्राफ आपको पता होगा, तो देखिए साइन को तो आज इनपुट मिला माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, साइन को इनपुट मिला माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, साइन को इनपुट मिला माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो साइन आउटपुट कहां से कहां दे रहा है? माइनस वन से वन। तो आज तो साइन को बहुत छोटी वैल्यू मिल रही है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो जो आउटपुट आएगा y belongs to close interval minus one से वन, मतलब इस फंक्शन की डोमेन भी है माइनस वन से वन, और प्रिंसिपल वैल्यू रेंज जो फंक्शन की रेंज है वो भी क्या है, माइनस वन से वन है। तो ग्राफ देखिए इसका कैसा बनेगा। सबसे पहले x axis y axis draw करना है आपको, और ग्राफ बनेगा किसका, y is equal to x का, y ये y डैश और ये ओरिजिन है। देखिए ध्यान से समझिएगा बिल्कुल तसल्ली से, ये वाला माइनस वन कॉमा जीरो, ये वाला पॉइंट वन कॉमा जीरो, ये वाला पॉइंट जीरो कॉमा वन और ये वाला point zero comma minus one. एक एक बातें ध्यान से समझिएगा, कहीं जल्दबाजी नहीं कीजिएगा, गड़बड़ हो जाएगा। बिल्कुल तसल्ली से देखिएगा ध्यान से, देखिएगा ध्यान से। Y is equal to x का ग्राफ खींचा जाना है माइनस वन से वन के बीच में, तो इसका ग्राफ जो होगा ये इसका क्या हो गया, ग्राफ हो गया y is equal to, किसका ग्राफ है, y is equal to sine of sine inverse x का ग्राफ, ये स्ट्रेट लाइन हो गया y is equal to x के इक्वल। याद रखिएगा पूरे में लाइन मत खींचिएगा, जितना इनपुट मिला है माइनस वन से वन उतना ही आउटपुट है। तो मेरे समझ से आपको समझ में आ गया होगा और ये भी चीज दिख रहा होगा कि ये फंक्शन आज कैसा है, वन वन है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में अगले ग्राफ के साथ, अपना ध्यान रखिएगा।